मेरे प्यारे और एक्षियों क्लास को start करते हैं और इस क्लास में a sample complete करवा देंगे Exercise sociale 12.1 के और पिछली क्लास में a example तीन Как complete करवाे थे अगर आप लोगंak हैं complete नहीं किया लिंग के टेक्स्रिप्स नो मिल जाएगा complete कर लेना और इस class में complete करवा देंगे एक्जांपल तो लाइक कर दो सबी इस इस वीडियो को और जयादा चेयर कर दो इस वीडियो को पहला दो अपने सर्केल में क्योंकि मज़ा आने वाला है इस क्लास में उड़ने वाला है बचे हुए एक्जांपल का गर्दा तो देख लो यहां पर एक्जांपल फोर बताया गया है इफ रोवन एंड रोटू वी दा रेडियाई आफ करवेचर आफ दा एक्स्ट्रेमिटीज आफ टू कंजूगेट डामेटर्स आफ एन इलिप्स प्रूब देट इतना एक्कोल इतना कुछ समझ में आया नहीं आया ना अब आपको समझाते हैं यहां पर रोवन रोटू क्या बोला है रेडियाई आफ करवेचर अगर हम आपसे पूछें रो को क्य क्या बोलते हैं तो आप बोलोगे रेडियस आफ करवेचर अगरेडियस आफ करवेचर केवल रो है यहां पर क्या है रोवन एंड रोटू दो है ना दो के लिए रेडियाई बोला है समझ गया है अब आपको यहां पर एक्स्ट्रेमिटीज समझना है कंजूगेट डामेटर समझना है डायग्राम बनाएंगे तब बताएंगे एक्स्ट्रेमिट रख के बारे में उसे के बारे में registered तो नियुक्ट सब्सक्राइम डायग्राम बनालो है लिप्स का पता है आपको तीक है तो देख लो यहां पर हम बनाते यह यहां पर आपको लिख लेना है x-axis और यहां पर y-axis मेरे पहरे बच्चों, conjugate diameters की बात करें अगर 90 degree angle बन रहा है, तो बोलेंगे conjugate diameters जैसे यह आपको दिख रहा है, यह और यह, इनको क्या बोलेंगे, conjugate diameters बोलेंगे यहां से यहां तक और यहां से यहां तक, conjugate बॉलेंगे conjugate diameters बोले गए इतना clear हुआ अब extremities की बारे में बताते हैं यह जो ellipse है इसका equation तो पता ही आपको क्या होता है x square upon a square plus y square upon v square equal one अब x square upon a square है तो हम क्या करेंगे x axis पे vertex लिखेंगे मतलब आपको यह लेना a मतलब square तो दिख रहा है square हटा के लिखा जाता है x k upon a है तो a, 0 लिखना है यहां पर x axis पे ऐसे ही लिखा जाता है यहां पर क्या आएगा minus a, 0 यह तो आपको पता ही है अब y square upon b square है तो हम क्या देखेंगे y axis पे यह आएगा matching matching की जाती है y के upon देख लो y axis पे लिख दो x के upon देख लो x axis पे लिख दो तो y के upon b तो यहां पर हम क्या करेंगे 0, b लेंगे और यहां पर क्या लेंगे 0, minus b लेंगे extremities इनको बोलेंगे यह जो देख रहा है इस point को इस point को बोलेंगे और यह जो हैं इनको भी बोलेंगे क्योंकर extremities का मतलब होता है बाहरी बाहरी होता है तो यह क्या है वर्टेक्स हैं बाहर दिख रहे हैं इनको क्या बोलेंगे वर्टेक्स बोलेंगे हिंदी में बोलते हैं सीर्स भाई इसको भी बोलेंगे वार्टेक्स इसको भी बोलेंगे वार्टेक्स इसको भी बोलेंगे वार्टेक्स हेंदी में सीर से बोलते हैं तो यहां पे relevant रो टू है तो दो पॉइंट आपको पकंडना है क्या पकंडना है दो पांट बैसे तो चार दिखं़ रहे हैं एक दो तीन चार वर्टेक्स निmms तो हम क्या करेंगे रो 1 यहां से निकालेंगे इस पॉइंट से और रो 2 यहां से निकालेंगे इस पॉइंट से समझ गए अगर रो 3 होता तो इससे निकालते हैं रो 4 होता तो इससे निकालते हैं कोई दो पगड़ लो चाहें आप इसको इसको पगड़ लो पकड़ना आपको 90 90 डिग्री का एंगिल जो बना रहा है जैसे इसकी बात करें या फिर आगे की बात करें मतलब यह लाइन ले लो यह ले लो तो यहां पर यहां पर इसको पगड़ लो इन दोनों को यह फिर यह वाला 90 ले लो तो यह ले लो तो रोबन यहां से निकाल ले ना रोटू यहां से अगर हम इसकी बात करें देखो यह 90 डिग्री बन रहा है तो रोवन चाहें यहां से निकाल लो चाहें यहां से निकाल लो अगर आपने रोवन यहां से निकाला इस पॉइंट से तो रोटू यहां से निकालना कोई दो लेना है वर्टेक्स तो हमने क्या ले लिए यह वाले ल इसके एक्वाल यह प्रूब कर देना अब रो बन रो टू तो पता चल गया इस वाले से रो बन इस वाले से रो टू निकालेंगे लेकिन रो आपको सबसे पहले निकालना आए रेडियस आपकर विचर फार्मला कौन से लगेगा क्योंकि अगर इलिप्स का एक्वेशन देखे होल स्कॉर होल पावर त्री अपान में डी टू वाई अपॉन डी एक्स स्कॉर यह होता है पहले आपको रो निकाल लेना है ठीक है फिर आपको इस पॉइंट से रो बन पता चल जाएगा और रोटू पता चल जाएगा तुरंत ही हम क्या करेंगे लेचेस में रखेंगे अर से लिख लो पहले आपको डाइग्राम बनाना है पहले आपको डाइग्राम बनाना है समझ गए तो यहां पर लिखेंगे लिखेंगे इलिफ्स ओके x-square upon a-square प्लस y-square upon v-square ≤ 1 सबी student इसको लिखो अब dy upon dx की value चाहिए और d2y upon dx square चाहिए क्योंhin formula याद है तो दो बेलू चाहिए तो हम differentiate करेंगे with respect to x गया है सभी student लिखो differentiating with respect to x तो x square का हम लिख देते हैं 2x अपान में ऐसे रखो यहां पर y2y के अपान v2y का अगेन करेंगे तो dy upon dx होगा constant का छोड़े छोड़े बच्चे जानते हैं कि 0 होता है differentiate अब यहां से हम क्या करेंगे dy upon dx निकालते हैं तो 2y upon v2 dy upon dx के equal इसको उस साइड लेके जाएंगे मैनस का 2x upon a square आएगा न यह कड़ गया तो dy upon dx की वैलू निकालें किरास इंटू कर दो तो मैनस b square x upon a square y कि dy upon dx की वैलू निकली अब बात करेंगे हैं दीटू वाइप उपाउन डीएच स्काइर के वैलो तो डाइग्राम बना लो इसको रफ करेंगे न क्योंकि हमें इस पेस चाहिए लेकिन ध्यान रखना कि रोबन आप निकालोगे एक कामा जीरो से और इसको हटा देते हैं और रोटू निकालोगे इस पॉइंट से जीरो कामा बीस है ठीक है अब इसको हटा देते हैं केवल इतना ही यूज होगा जो बहां पे लिख दिया है इसको हटा देते हैं अब बात करेंगे हम डीटू वाइप उपाउन डी एक्स स्कॉयर की तो इसी का अगेन करेंगे डिफ्रेंशीट या डीवाइप ऊण डी एक्स की वैलू है इसी का अगयन करेंगे डिफ्रेंशींस घत्नि विस रिएता गॉण धेक्स स्कोयर माइनस बी स्कोयर अपान ए इसकोयर क्या करो आगे लिव और इसमें लगा लो फार्मूला झी वालेंडर का लगेगा पहले जिए डिकह रहा है बलू रा लेंगे यह वाली को लेंगा तो मेंस 3 स्कॉाइर के अपान ए स्कॉाइर 1 तो यह जए से रखना जैसे यह भी बैलु डाले तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा तो हमने अद्स पहले से कि एक्षा और मिलेगा तो वी स्कॉर 2021 की पॉइस रोगा है अपान में ए सकॉएर by अब अपान में कह लिखो y2 ठीक है अब LCM दलो जैसे ही LCM ले लेंगे तो यहां से आपको कितना मिलेगा देखो इसका इसमें टू कर लो LCM लो V2 इंटू में X2 प्लस इसका इसमें इंटू करेंगे A2 इंटू में इससे एकवेशन डालो फास्ट यह जो एकवल के इस साइड है न यहीं बनेगा तो हमने यहां से निकाल ली बहे लो स्कॉर बीच्वार रख देंगे तो लिंगे पहले वी स्कॉर के अपान में एज्वार ठीक है यहाँ पर हमने क्या क्या एजिसक्वार वाई एलसे लिया की लिया Edit Men ले लिया इसका इसे में गरेंगे तो ए स्कॉयर यसकॉयर हो 10 क फिला सिस्के अफान बंड वनंट सोब तो ऐसे ही रखेंगे आपान में वाई इसको एक यह तो नीचे आयगाल लेकिन एसकॉर दाल देते हैं वी स्कॉयर के अपवाउन है एसकॉयर हमने डाली यहां पर तो ए स्कॉायर वी स्कॉायर अपान में यह आएगा ना तो एसकॉयर ऐसी रखो बाई पर बन बाई पर टू थो बाई पर कितनी हो जाएगी थ्री हो जाएगी थोड़ा यहां से देखो सिंप्लिफाइग करते हैं तो केंचिल हो रहा है और यहां पर बता दूं कि वैलू रखी है वाई एक्वेशन फास्ट से कहां से रखी है वाई एक्वेशन फास्ट से हमने वैलू रखी है इसकी रखी इसकी अब केंचिल कर लो यह इससे केंचिल हो जाएगा तो मेरे प्यारा बच्छों क्या मिला माइन V square into में B square तो V की power 4 upon में देख लो A square into YQ तो यहांपे कहा लिखा A square सभी स्टूटेन्ट लिखो A square into YQ इतना clear हुआ B square का B square में into हुआ तो B की बाद 4 upon मेंदेखो कैवल A square है, A square into YQ यह नदिकली A value D to Y upon dx square ठीक अब फार्मरा लगाते है रेंड़ हाफ कर वेचर का ठीक इतना नोड़ को लो आव17 को रफ करते मान तोड़ा रड फााइल ले असको क्या ले लेते हैं रड फाइल ले लेते हैं कि सभी स्टुडेंट नोट करते रहों है ज्यादा टाइम नहीं लगेगा न 1 plus dy upon dx का whole square यह formula होता है d2y upon dx square अब value बता हो इसके rough कर चुके ना आप लोगों को याद होगा ना तो 1 plus dy upon dx यह थी minus का v square x के upon a square y यही निकाली थी value तो भाई यहां पे डालोगे square ना square करके लिखेंगे तो b की power 4 x square के upon a की power 4 y square ठीक है square करके लिखा यह negative positive हो गया value डाल दी अब इसकी value डालना है तो पहले यहां पे इतना लिखेंगे upon में यह value डालो तो minus b की power 4 minus b की power 4 upon में a square y की हो ठीक है अब देखो इसको simplify करते हैं इसको अटा आगे आब इसकी जरुवत नहीं पड़ेगी यहां से देखना है यहां से रो के equal lcm लेते हैं तो lcm जैसे लेंगे यह नीचे आएगा इसे ऊपर लेके जाएगा तो पहले हम लिखेंगे इसका इसमें इंटू करेंगे a की पावर 4 y square पिलस ठीक है ना इसका इसमें इंटू हुआ a की पावर 4 y square पिलस b की पावर 4 इंटू में x square whole power 3 upon 2 और इंटू में यह नीचे वाला सबसे ऊपर चला जाएगा a square y की हो अब आपान में देख लो यह जब lcm लिया था ठीक है यह नीचे आएगा लेकिन अपनी पावर लेके आएगा 3 upon 2 तो 3 upon 2 का मतलब है अगर a की पावर 4 देंगा 2 से यह 4 कैंसे लोगा 2 2 जा 4 2 मिला 2 3 जा 6 a की पावर 6 हमने यहां पे लिखी अब यह पर कितनी 2 है और इसकी whole power 3 upon 2 से 2 कैंसे लोगना by q मिलेगा क्या मिलेगा यहां पर y q मिला ठीक है और यहां पर नीचे b की पावर 4 पहले से b की पावर 4 पहले से ठीक है यहां पर माहने से लगा लो हुआ आप देखों यह वाला कैंसे हो गया यह स्कॉर से यह वाला गैंस्य लोगा एक यह वाला फोर बचेगा न ठीक है तो रोखे एक कह लिख लो ड्यूजे लो ब्रेकट में समडू सेम आपको लिख लेना एक यह की पाव फूर y square पिलस v की पाव 4 x square whole power 3 upon 2 ठीक है अपान में minus यहां पे ले लो ठीक है a की power 4 और b की power 4 ठीक है यह तो cancel हो गया ना लिखेंगे अब row 1 निकालेंगे a comma 0 से तो यहां पर क्या लिखेंगे at a comma 0 ठीक है तो row 1 equal यहां पे यह वाली value यूज करना है मतलब यह बाई है यह एक से तो जैसे ही value डालेंगे तो यहां पर minus है minus हटा दो क्या करोगे तो रेडियस आप करवेचर की answer कभी निगेटिव आती नहीं है बाद में अटा देना बाद में अटा देना तो जैसे जीरो डालेंगे जीरो आया यहां पर डालो तो प्लस वी की पाव फूर अटा एसकोर यह एकस है यह बाई यह जीरो हो गया यहां पर डालो एसकार होगे ना होल पावर थिरी अपांट हो ठीक है अपान में एकी पावर और बीगी पाव फूर तो यहां से देख लो रोवन एक्वल अब simplify करो यह तो खतम है ना पावरwo देदो इसे ठी की फावर एक्ट में अपान में एकी पाव इसक पूहर यह निगेटीव है बाद में अटा देंगे चाहें अभी पहीं हटालो बाद में अटालो हटा देना है कई अटालो तो यहां से हम इसको यह कैंसल करेंगे तो V स्कॉर आएगा ना क्यूंधिक फॉर और सेक्स है यह वाला पूरा-पूरा कैंसल हो गया तो माइनस बी स्कॉर के अपान तो रोबन अब हटा देते हैं निगेटिफ हटा देते हैं इसका यूज करें तो अभी इसे साइलेंट रखते हैं रोटू की जब बैल हो आजाएगी फिर यह लेंगे लेंगे लेचेस तो इतना किलियर हुआ होगा कि 6 है पावर 4 माइनस होगी 2 मिली यह 3 थी पावर यह 4 तो थी 3 केंसल होगी ना पावर ए मिला ठीक है अब रोटू की बात करेंगे यहां से बताते हैं तो नोट करते रो मज़ा तो आएगा ना देखो अब हम लिखेंगे एट रोटू जिरो काव वी से निकालेंगे तो एट जिरो काव वी तो यहां से लिखेंगे रोटू तो यह एकस है यह बाई है ठीक है तो मेरे प्यारे बच्चों यहां पर हम एकसी बैलू डालेंगे जीरो हो जायेगा आक बाई की यह वाली यहां पे डालेंगे 20 स्कौर आएगा तो negative A की पाव़ 4 वी स्कौर यह तो हो गया जीरो ठीक है क्योंगे X 0 है ना हो गया 0 3 अपांट हूँ अपांट में A की पाव़ 4 और B की पाव Cen तो रो 2 के इपाल simplify करेंगे इसको power दे दो 3 upon 2 तो 2 2 जा 4 2 मिला 2 3 जा 6 एकी power 6 इसे देंगे 2 2 cancel होगा ना power में power का into होगा तो यहां पर बन बन का 3 में into करेंगे तो b की power 3 ठीक है अपान में a की power 4 और b की power 4 cancel कर लो यह वाला इससे चला जाएगा यहां पर यह a square मिलेगा तो row 2 और a square एपान भी ठीक है अब बात करेंगे नेगेटिटिब की तो नीगेटिव हटा देते हैं क्या करते हैं निगेटिव हटा देते नोट करलो बहीं क्या जल्दि नोट कुर रेविट फाइर की कि देखो यहां पर जैसे हम बात करेंगे निगेटिब की तो लेटिव अटा देते हैं से स्कॉायर के अपांग यह तो भाई रोवन डोटो गी वैलु निकाल ली अब लेंगे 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 तो रोवन ये हैं होल पावर थरी पांग पिलस रूटू की होल पावर मैं टूपॉंट थरी है ठीक है whole power इसकी कितनी है नहीं दिख रही है 1 है a v की whole power 2 upon 3 ठीक है अब बैलू रखेंगे देखो rho 1 वो रहा तो v square के upon a whole power 2 upon 3 पिलस rho 2 की देख लो यह है a square के upon b whole power 2 upon 3 और बाहर क्या चल लाएं a b की whole power 1 upon 3 means 2 upon 3 है इतना क्लियर हुआ अब simplify करना है a square plus b square लाना देखो यहां पर पावर देंगे तो बी की power 2 to 4 upon 3 इसको देंगे तो एकी power यही आएगी 2 upon 3 पिलस अब इसको power 2 to 4 upon 3 इसको देंगे ना तो बी की power 2 upon 3 अब LCM ले लो LCM ले लो पहले इसको लिखो ही है यह वाला लिख लो अब लेंगे LCM लेंगे LCM सही है कैंसल हो जाएगा हमको numerator में a square plus b square चाहिए इसको रफ करते हैं अब हम क्या करेंगे थोड़ा और solve करेंगे answer मिल जाएगा तो देख लो यहां पर यह से हमने LCM लिया ए वी की whole power 2 upon 3 क्योंकि power same है इसकी और इसकी तो whole power कर करके लिख दे क्योंकि यहां पर whole power है इसलिए लिख दे अलागर लिखो कोई दिक्कत नहीं है इसका इसमें into करो तो आपको पता है 2 upon 3 है 4 upon 3 base same है multiple में power प्लस हो जाती है तो 4 upon 3 2 upon 3 प्लस करो तो 6 upon 3 बीकी पावर कितनी मिलेगी 6 upon 3 मिल जाए ठीक है पिलस अब इसका इसमें into करो तो 4 upon 3 2 upon 3 प्लस करो तो 6 upon 3 मिल जाए ठीक है और बाहर क्या है एवी की whole power 2 upon 3 यह वाला इस से कैंसल कर लो यह कैंसल कर लो पावर त्री टूजा 6 यहां पर 326 ठीक है कैंसल कर लो यहां फिर ऐसे ही रखो एसकौर प्लस वे स्कॉर यहां पर लिख दो अच्छा त्री टूजा 6 और यह त्री टूजा 6 मेरे पहारे बच्चों एस कोई प्लस भी स्कॉर हमको लाना था आ गया न यह बहुत ज़्यादा आया हुआ है लाइन लगी यह लगी है तो इसको आपको तैयार करना ही करना है अब नेक्स एक्जामपर कर्वाते हैं अब इसको सौल प्लावते हैं यहां पे लिख्खा है कुछ समझ में आया, कुछ नहीं समझ में आया अब आपको समझाते हैं कैसे यहाँ पे CPCD पेर बोला है, पेर का मतलब जोड़ा किसके लिए? कंजूगेट सेमी डामेटर्स अभी जो एक्जांपल 4 सॉल्ब हुआ था बहां पे कंजूगेट डामेटर्स था क्या था? कंजूगेट डामेटर्स था लेकिन यहाँ पे सेमी बताया इसको समझना है आपको फिर यहाँ पे इलिप्स बोला है वो तो आपको पता ही है प्रूब करना है रेडियस आफ करवेचर क्या प्रूब करना है? रेडियस आफ करवेचर एड पॉइंट पी पे यह अंसर सीट आपको निकालना है रो के एकवर और A and V जो यहाँ पे उसके लिए बोला है लेंट आफ दा सेमी एक्सिस भाई इसमाल A and इसमाल B लेंट आफ दा सेमी एक्सिस यह भी आपको समझना है सेमी एक्सिस किसको बोलते हैं और इलिप्स तो आपको पता ही है तो यहाँ पर भी डाइग्राम बनेगा देख लो डाइग्राम में बताएंगे कौन सी चीज कहाँ पे मिलेगे तो मेरे प्यारे बच्चों डाइग्राम बना लो यह कंपट बिछा बिछा है यह कंपट क्या है बिछा बिछा है कमपट खड़ा-खड़ा भी होता है देख लो ellipse ऐसा भी बनता है यह कब बनता है जब B greater हो A से और यह कब बनता है जब A greater हो B से यह कमपट बिचा-बिचा है यह कमपट खड़ा-खड़ा है तो इससे काम करेंगे चाहें आप यह बना लो कोई दिक्कत नहीं है यहां पर बोल लोग तो हम क्या करेंगे कमपट बिचा-बिचा लेते हैं ठीक ऐसे क्या बोलते हैं ठीक है तो यहां पर वाइख्स और यहां पर आपको ऑक्स लिक लेना आर्फेर प्सक्राइम से लेगित रिख पता ही है जिनके बीटविन 90 का इंगिल बनने तो यह तो आपको पहले साथ हैं konjugate diameters बोलते है लेकिन यहापे रहा मतलब हाफ लेकिन यहापे बोला है cp cd यह दो लेना है अंहीं मरजी से नहीं लेना है बैसे तो यह होते हैं diameters conjugate इन में से नहीं लेना है अलग से बोला है cp and cd तो यहां पर बात करें यह center है C ले लिए ठीक है पॉंट यहां पर P डालते हैं क्या डालते हैं P डालते हैं यह हो गया यहां से यहां तक semi diameters semi का मतलब आधा अगर आप इसको यहां पर लाते हो मतलब यह कि यह डायमीटर्स है यह क्या है डायमीटर्स एक पॉइंट अगर यहां पे ले लें डी यह क्या ले लें यहां पर दो है ना डामीटर्स तो यहां पर हमने क्या ले लिया डी ले लिया लेकिन अगर यहां से यहां तक की बात करें तो डामीटर्स होते हैं यहां से यहां तक यहां से यहां तक लेकिन अगर सेमी डायमेटर से बात करें तो इसको आपको हटाना है इसको आपको हटाना है ठीक है केवल यहां से लेना इसको सी डाल दो इसको क्या डाल दो सी तो सीपी सीडी यह क्या है conjugate semi diameters है पहचान तो पता ही आपको 90 degree का angle बनाते हो तो अगर बात करें यहाँ पे थोड़ा color कर देते हैं इसको इसको क्या करते हैं color कर देते हैं अगर इसको देखा जाए तो यह 90 degree है तो क्या करेंगे pi y 2 लिख देते हैं यहाँ पे यह क्या लिख देते हैं pi y 2 अब देखो यहाँ पे जैसे pi y 2 आपने समझ लिया समझ लिया अगर हम आप से यह कहें कि आपने यह समझ लिये हैं semi diameters है ellipse के radius of curvature add p पे यह पुरूप परना है तो point p आपको बताना है पिर उसके बाद में यह वाला point बताना है यह वाला point बताना है कैसे बताओगे पहले तो इसके लिए देख लो जब यह पता चल जाएगा तुरंथी इसी से यहाँ पे 90 degree है तो आपको पता है कि यहाँ पे पिलस पिलस रहता है first quadrant पिर्थम चतुरतांस में यहाँ की बात करें यह माइनस पिलस देता है तो जो भी point होगा पिलस पिलस में होगा और यहाँ पे जो निकलेगा वह माइनस पिलस का निकलेगा ठीक है आपसे यह कहें ellipse का equation बताइए तो आप बताओगे x square upon a square पिलस y square upon b square equal 1 यह बताओगे तो अगर parametry की बात करें x equal a cos theta और y equal v sin theta अगर parametry की बात करें तो यह होते हैं ellipse के तो यह और यह ले लेना यहाँ पे a cos theta और कहों v sin theta तो मेरे प्यारे बच्ते ओँओ यह फिलस毎य पिलस मिलेंग़ आप बात करेंगे यहाँ पर second quadrer तो यह 90 है न तो आपको पता second quadrant की अगर बात करें तो 90 plus theta होता है तो क्या करना है यहाँ पर theta replace करना है 90 plus theta ज़े second quadrant का angle तो पता ही आपको यह होता है तो थोड़ा सा देख लो यहां पर हम क्या करेंगे a Cos 90 plus theta ठीक है, फिर कमा V sin 90 plus theta, ठीक है, थोड़ा simplify करते हैं, Cos 90 plus theta क्या होता है, माइनस थीटड़ होता है तो माइनस थीट़ यहां पर लिखते है है और ये बता दिञे साइन 90 फिलस ठीट़ ये वाला आप बोलोगे सर कोश थीटा पोजिटिब है क्योंके भाई ये सािन और कॉसी का घर है ये किसका घर है साइन और कोशे का दो पिलस रहते हैं बांकी सारे माइनस रहते हैं सेकेंड कॉडिंट है यह तो साइन का कॉस होगा पोजिटीब ठीक है तो यह पॉइंट हमको पदाशल गया अगर इसकी बात करें तो मैं चोह रहा है जैसे यह मैं चुगा करनें चैशन है इतना आपने समझ लिया कि एट प्वोंट पी इस से हम क्या करेंगे यह प bron varit तो आपको पता है कि यह परामेटी के लिए तो पैले मेट्रिक के लिए फार्मला यूज's करना जैसे फार मेट्रिक मैं पतात है आपको जैसे अ हैं तो डी एक्ससे टीटा का होल स्कॉयर होल पावर थिरी अपांट हो और अपान में चार बिरेक इडाते हैं वो तो आपको पता ही है क्योंकि यह लास्ट क्लास है एक्सेसाइट 12.1 के तो यह तो आपको पता ही है अब करवाते हैं सौल भाई हमने आपको पहले ही बताया पढ़ाई किसको बोलत है एक कदम आगे का पता हो तो क्या वोलते हैं पढ़ाई बोलते हैं वही एक कदम आगे का बता रहा है कि करना गया है आपने सब कुछ सीखा है लेकिन यह नहीं समझपा है सेमी एक्सिस का मिलेंगे तो आपको पता है अगर इसकी बात करें लौत में बताय मोँज़ते हैं और यहां से यहां तक यह वाला आघर स्मझ के और इधर लेना है यह भी आपका क लेंटीम नहीं होती है की इस्टेंस कभी भी निगेटीम होती है पॉंक्त आपका लेगा जैसे मा था एक यहांप बूलेगा यहां पर वयर्टे cvalet भी हो जाएगा ठीक है यहां पर क्या होगा अगर बात करें बी की यहां से यहां तक तो जीरो का माइनस भी होगा तो इनका यूज नहीं है इन वर्टेक्स का यूज नहीं है के बल बता दिया है आंसर सीट में जो ए भी है वो है क्या के बल इसका यूज है और इसका यूज है जो C है 0,0 है center तो CD हम निकालेंगे distance के फार्मूले से ठीक है और radius आप कर वेचर निकालेंगे row तो पहले row निकालो फिर उसके बाद CD निकालो फिर क्या करेंगे row के equal इतना prob कर देंगे row निकालेंगे पहले इसको हम रफ कर देते हैं गेंसको हटा दें वह क्यों आपको पता ही है कि मिए यह डाइगराम बना लो लो सबीव ट्रane के अगरों हो डाइग्राम बना वह गर्द का ही यहां पर खेल है कि लेखलो ऑल्पह पहले आपको डाइगराम बनाना है। फिर आपको लेखना है दगिविन कर्व क्या लिखना है दगिविन कर्व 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 का अगर नाम है तो आपको लिख देना है जैसे इलेफ्स है तो इलेफ्स लिख लो कर्व का अगर नाम है तो लिख लो नाम नहीं नाम है तो ना लिखो थो फिलिएपसर नाम दिया गया है लिगते हैं ताकिमिन कर लिखना है पैरा मैट्रिक लिखा यह जो पॉइंट दुख रहे हैं यह क्या है पैरा मैट्रीक है तो एक्सके ऐकल एक haber theta है और वाइकल वी सैन तीटा Canadian और यहाँ पर आपको बताना कि?!" कि khác recruit dependent eleven opt za judgments एक आधि एक सिखिवर और यक्रीन देखते हैं किस एवियर्यरीबुमे है वही पर होता है कि इसलिए बताया है निद्फरेंसीटいい होगा जो भी थी एक ही के ही रस्पेक्टोण दिफ्रेंसिय गाते हैं तो टो लुट CR पर ज्यादा आपको focus देना है कि जो भी एरीवल parametric होता है उसी के बिद्रिस्वेक्ट्टू हमको differentiate करना पड़ता है ठीक है अब differentiate करेंगे बिद्रिस्वेक्ट्टू ठीटा के तो यह तो हो जाएगा यह ठीक है अगें कर लो d2 x के upon में d theta square तो क्या होगा sin का cos हो जाएगा अब यहाँ पर आ जाओ y का theta के भी दिरिस्पेक्ट हो b cos theta ठीक है तो d2 y upon d theta square क्या होगा minus का v sin theta अब मेरे प्यारे बच्चों formula लगाते हैं radius of curvature के लिए तो यहाँ पर space नहीं है हमें diagram rough करना पड़ेगा ठीक है diagram हटाना पड़ेगा ना space नहीं है लेकिन diagram आप लोग बना लो क्योंकि हमें जब c d निकालना होगा तो d का यहाँ पर लिख देते हैं d का point यहाँ पर लिख देते हैं बाद में इसका use होगा न a sin theta और b cos theta और c का लिख देते हैं 0,0 बास जब c d निकालेंगे इतने की ही जरूत पड़ेगी बंग कि किसी की जरूत नहीं पड़ेगी ठीक है इसको हम रफ कर देते हैं diagram हटा देते हैं चलो बाई अब radius आप कर वेजर के लिए लगाओ फार्मुला उडाओ गरदा तो लाइक कर दिया गरो दवा-के लाइक करो वाई इस वीडियो को जादा ज़ magari करो कि हैं यहां पर लिखेंगे वी नू दैट कै लिखेंगे वी नू दैट बराबर लाइक करते रो रावर लाइक करते रहो औरो पान्ट हङे हमोर फ्राइक्हंख थी अलगा फॉल पावर अब सकोरइवस थीवाइर आपन वावरमे अब नीचे किने गया चाहर आएंगे च्छा यह ढर आएगा है तो आपको पता है चार भ्रेकिट पहला जो होता ऑन देस्वां डीडिट नेतर ना याद के तो वाई याद कर लो फार्मुला मैनस डी बाई अपॉण डी ठीटा और इस वाले बिरेकिट में डी तूवाई अपॉण डीठीटा स्कॉयर अब बैलू हम डालेंगे वेलू डालो भाई देखो कैसे हैं रो के क्वैल हमने डी एक्स अपान डीटीटा की बैलू डाली यह माइनस का एसाइन थीटा स्कौायर करके लिखे एसकौयर साइन थीटा और पिलस डी बाइपॉण डी तीटा की यह है इसकौयर करके लिखना वी स्कौयर कॉज स्कौयर थीटा होल पावर ठीज अब अपान में कितने ब्रेक्ट में चाहर ब्रेकट में पर दूसरे ब्रेकट में दूसरे ब्रेकट में Eleven लेखे लेक्ट सब्सक्राइब लिक्रिक माइन का a sin theta minus का a sin theta second bracket होगा d to y upon d theta square minus का v sin theta तीसरा bracket किसका है d by upon d theta का है तो यह रहा v cos theta यह last का bracket किसका है d to y upon यहां पर थोड़ी मिस्प्रिंट हुई है यह d to y upon d theta square होगा ठीक है अब ठीक कर लो आप लोग भी d to y upon d theta square कहां गया यह कटा है माइनस का a cos theta ठीक है रोखे इक्वल यहां पर कामन लेलो नहीं मिलेगा ना कामन नहीं मिलेगा तो ऐसे लिक दो जैसा लिख आना ऐसा ही लिखो कामन तो मिला नहीं नीचे देख लो हम नीचे कामन मिल ला है यहां से कामन लेगा इंटो करोगे कामन लेलो तो मैनस मानस प्लस हो गया साइन स्कॉर थीटा और प्लस इसका इंटुकर हो अब स्कॉש कॉस्वाइब तो अब तो कामन चला गए न इसको हटादेते हैं इसको हटाते हैं नोट करते助 हेल वा बांगी ऐसे ऐसे चुटकियों में सॉल्व करेंगे एक्जाम्पल को चुटकियों में सॉल्व होते हैं यह तो उपर तो ऐसे लिखो a square sin square theta plus b square cos square theta whole power 3 upon 2 upon में a b ठीक है और आपको पता sin square theta plus cos square रदबन होता ना तो रो के एक्वल a square sin square theta plus v square cos square theta whole power 3 upon 2 upon में a b इसे equation डालो 5 डालो भैं इसे equation का डालो first डालो अब cd निकालेंगे क्या निकालेंगे cd इसको रफ कर देते हैं यह नोट करते हो लाइक करते रो दवा दबा के लाइक करते रो वीडियो को जदा जदा share किया करो जदा जदा सेयर किया करो इसे equation डालते है फार्स्ट ठीक है अब निकालते हैं cd तो cd का formula आपको पता ही है मतलब distance के लिए यह फार्मॉला होता है यह तो चोड़ चोड़ बच्चे जानते हैं कि डिस्टेंस के लिए यह फार्मला होता है चोड़ चोड़ बच्चे जानते हैं तो आप लोग तो जानते हो अब क्या करना है इसको एक्सवन ले लो इसको एक्सटू ले लो और इसको वाइटू ले लो ठीके लगा एक्सवन क्या है मै जीरो है। होल स्कार पिलस है अब बायवन मैनस दाइट तो फी कॉस धीटा और यह सब रहेगा रूड में कि तो CD के इक्वल देखो जड़ेए इसकॉयर है ना इसकॉयर साइन स्कॉयर ठीटा यहाँ पे देखो वी स्कॉयर कास स्कॉयर दीटा यह रूड है अब आपको पता है हमें क्या चाहिए C D Q चाहिए क्या चाहिए C D की पावर 3 तो पावर 3 का क्या कर दो दोनों साइड क्यों कर दो तो c d q तो a square sin square theta plus v square cos square theta whole power 3 upon 2 हो जाएगी क्यों q being both side दोनों पच्चों का घं किया है तो इसकी power upon में होती ना बना पान 2 तो भाई नीचे 2 लिख दिया उपर 3 लिख दिया अब बात करेंगे हम नीचे a b से डिवाइड लगा दो c d q upon a b equal a square sin square theta plus v square cos square theta whole power 3 upon 2 upon में a b से डिवाइड दिया है अब देखो यह किसके equal है कहां गया है यह देखो यह किसके equal है रो के है तो हम क्या करेंगे रो के equal इसको लिखेंगे तो यहां पर c d q upon में a b equal रो कहां से वाइक्वेशन फस्ट से आपने यह वैलू रख लिए हैं तो imply that रो के लिख दो c d q upon में a b यह हमको लाना था क्या लाना था यह हमको लाना था हाइलाइट कर दो जिससे नंबर मिलते हैं हाइलाइट कर दिया गरो तो देख लो के इकवल c d q upon a b इस पॉइंट से रेडियस आपकर वेचर निकाला है तो यह यह एक्जमपल 5 भी कंप्लीट हुआ अब नेक्स्ट एक्जमपल इसको सॉल करवाते हैं यहां पर बताया गया है प्रोव देट दा रेडियस आप कर वेचर आइड एनी पॉइंट ही आप दा साइक्लोइड एक्स के एक्कोल इतना है बाई क्यों इतना है इस फॉरे कॉस्ट इया पांटु तो रेडियस आप कर वेचर हमको प्रूब करना है यहां पे लिखा है प्रूब देट रेडियस आफ करवेचर फोर ए इंटु में कॉस्ट यह पाउन टू बहुत ज़्यादा आया हुआ है लाइन लगी है वाई तो इसको प्रेक्टिस करना ही करना है था तो क्या लिखना है दगिविन कर्व लिखना है सबसे पहले तो यहां पे लिखते हैं सबी स्टुडेंट लिखो बहुत ज़्यादा आया अगर कर्व का नाम दिया गया तो लिखलो यहां पर बोला है cycloid, क्या बोला गया है, cycloid बोला है, सभी student लिखो, नाम कर्ब का, ठीक है, अब लिख लो, x के equal a, t plus का sin t, ठीक है, और y के equal a, 1 minus cos t, अब यहां पर बता हो, वाई, parametric बता हो, तो where t is parametric, t क्या है, parametric है, तो जो भी variable parametric होता है, उसी के बिद रिस्पेक्ट हो, हमको differentiate करना है, formula तो पता ही है, radius आप करवेचर के लिए, formula तो पता ही है, काउन से लगेगा, वाँ पर हमें value चाहिए होती है, formula में, dx upon dt की, क्योंकि यहां पर t parametric है, dy upon dt के, 4 value चाहिए हैं, तो आपको निकालना पड़ेगा, तो t अगर parametric है, तो इसी के बिद रिस्पेक्ट हो, आपको differentiate करना है, कर लो भाई, तो यहां पर, dx upon dt, equal a, t का 1 हो जाएगा, साइन का क्या होगा, cos, ठीक है, next, d2, x के upon dt, square equal, तो डारेक्ट लिख लो, क्योंकि बनका 0 हो जाएगा, co से start है, माइनस चोड़ेगा, by, co से start है, जो co से start होते हैं, वो माइनस चोड़ते हैं, जब differentiate करोगे, तो 3 होते हैं, co से start, cos, cod, cos, 1, जब differentiate करते हैं, माइनस चोड़ते हैं, तो माइनस आगया, अब बात करेंगे, यहां पर, dy upon dt की, चलो भाई, यहां पर plus आ जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस, पिलस हो जाएगा next d2y upon dt square तो a cos t फार्मला तो पता ही आपको तो यहां पे लिखेंगे we know that we know that radius of curvature के लिए dx के upon dt का whole square plus dy upon dt का whole square whole power 3 upon 2 upon में 4 bracket पहला bracket dx के upon dt का होता है दूसरा bracket d2y upon dt square का होता है तीसरा bracket dy upon dt का होता है चौथा bracket d2x के upon में dt square का होता है ठीक है अब 1 by 1 की value रखो तो रो के equal देख लो dx upon dt यह value है square करके रखना है तो a square one plus का cost t का whole square plus dy upon dt की value देख लो यह square करके लिखना है a square sin square t whole power 3 upon 2 upon में dx upon dt की value रखो क्या है a one plus का cost यह ठीक है अब आपको d2y upon dt square की value यह रखना है तो a cost यह ठीक है माइनस अब बैलू रखना है dy upon dt कहां गई यह है a sin t तो हमने a sin t यहां पर लिखा अब देखो यहां पर अब बैलू रखेंगे हम d2x upon dt square यह है माइनस का a sin t माइनस का a sin t ठीक है अब कामन आमन लेंगे देखो हमें आंसर इतना निकालना है तो उपर क्या कामन मिला a square a square मिल गया तो अपनी power लेके आएगा न 3 upon 2 है तो power लेके आएगा जो भी कामन लेना है वो power लेके आएगा अब break it में a plus b का whole square लगा दो a square plus b square plus 2ab ठीक है अब यहां पर बात करेंगे कहां पर बात करेंगे यहां पर तो a square common चला गया तो क्या मिला sine square t मिला और whole power आपकी 3 upon 2 है अब आँ में देख लो अब बात करेंगे हम नीचे कामन क्या मिला a का a में into करो a square यहां पर भी मिला तो a square हमने common ले लिया अब देखो यहां पर into into कर लो तो one में करेंगे ना तो cos t cos में करेंगे तो cos square t ठीक है अब minus minus plus sine square t हो जाएगा ना sine square t देख लो minus minus plus हो गया अब cos square plus sine square क्या होता बन होता है रखेंगे और यह power one है और इसकी 3 upon 2 तो यह power one इसमें minus कर दो तो हाप power मिलेगी आपको क्या बोलेंगे रूड बोलेंगे तो रो के यह रूड में आ जाएगा ठीक है और यहां पे sine square cause square है तो बन देदेगा तो बन पहले से two मिल जाएगा समझ रहे हो यह two कैसे लिखा बन पहले से और cause square sine square ने बन दिया तो बन-बन डू हो गये ना whole power 3 upon 2 upon में देख लो कॉस टी और प्लस का यह वोगे ना साइन इसकार प्रेस को स्कार इतना नोट गुरूब एंगिल हाफ बनाते हैं कैसे बनाओगे पहले इसको आप करते हैं तोड़ा रेविड फाइल ले लेते हैं इसको जैमाकाल जल्ली लगजा सवाल नहीं तो पिपर में हो जाएगा बावल नहीं होगा ना ऐसे आइसे लगते हैं देखो रो के एकवल तो ए ले लो और टू कामन ले लो क्योंको जब टू लेंगे न तो थ्री अपांटू पावर लेके आएगा ठीक है अब ब्रेकिट में वन प्लस कॉस्टी होल पावर थ्री अपांटू मजा आ रहा है तो लाइक करते रहो दबा दबा आई त‌बंपावर यहां पे लेस्ट की तो रूड में आ गया था यह ऐसे यहां पे गाल लेस्करों यह रूड में आ जाए जाएगा गा गारल लो टूरूट टू अरे भाई ठीपांटू है बन पावर अलग करके और बन अपांटू अलग कर लो तो बन पांटू रूट आ गया बन पावर ऐसे लिख दो अब यह रूड में आ दिखकत आएगा आप मेरी बन वाई वन कलास नहीं ले रहे हो जिसे यह चीज़ा हम बता चुके हैं काई कि बता चुके हैं कई कि पलस उतों क्या करना होता है बन माइन со तो क्या करना होता है तो बनkkो टोकाष्टि करने के लिए को स्टू ठीटा का फार्मळा कॉस में लगाते हैं अगर माइनस है यहां पर माइनस है तो वन को केंसिल करने के लिए कॉस्ट टू टीटाग फार्मला साइन में लगाते हैं माइनस है साइन में लगाओ पिलस है कॉस में लगाओ यह आपको दियां रखना है तो रो के एक्वल टू रूट टू ए वन प्लस क त्वाई्वाइट ऊपान टू-1 यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब यहां से रूट तू निकालो बाहर मतब ऐसे लिखलो और इसको बाहर मिखलो कॉज Tशीन अमबात करेंगे अ कन कोSpeili को प्ला करें तो यहां के आ गया भाई यह क्या आ गया आंसर आ गया नोट करो भाई 4a कॉस्ट अपांटू अब एक जामपल और बचाए उसको भी करवाते हैं अब इसको करवाते हैं यह लास्ट इक्जामपल है देख लो तो find the radius of curvature at any point t of the curve x के equal इतना है और by के equal इतना है तो क्या find करना है radius of curvature तो the given curve लिख लो यहां पर solve करवाते हैं इसको the given curve सभी student लिखो करव का अगर नाम दिया गया तो लिख लो दिया गया नहीं दिया गया है तो x के equal हम लिखेंगे a cos t plus का log 10 t upon 2 ठीक है और y के equal a sin t ओके यहां पर लिख लो पैरामेट्रेक टी है पैरामेट्रेक टी इस पैरामेट्रेक तो लाइक करते हो बाइच दवा दवा के लाइक ठोको बाई यह लास्ट एक्जामपल है कम्प्लीट हो जाएगी exercise 12.1 तो भाई पैरामेट्रेक के लिए फार्मला तो पता ही है रेडियो साफ कर वेचर चार बैलू चाहिए तो dx upon dt निकाल लो पहले तो कॉस का होगा मैनस का साइन ठीक है इसका बना पान ले लो लॉक का होता है बना पान ठीक है अब तेन का करेंग तो सेख स्क्वाइरा आएगा लाज का पहले कर लिया अपान में लिक दिया ने का किया सेख chemical कर यह निक है तो लगां रोज पन कांट संप्राइफक करता है तो इस मायनस का साइन टी और पिलस इसे चेंज Sun Card Cos Fascitch altar ऊपर चला जाएगा और नीचेать किया है इसको इसको क्या किया भिर्यक सु कर लो कॉसम है कॉसित को टी अपॉन टू और यह टू है यह यह होगाइं दू है is साइन टी अपान टू इंटू कॉस्ट टी अपान को साइन टू टू को इसको तो ऐसे लिखना है इसका इनवर्स करो इन वह इसलिए कर रहा है कौषिक लिख देंगे क्योंकि हमें डी2-1पान dt2 की बेलों चाहिए अगर आपने LCM ले लिया यहां पर LCM अगर ले लिया तो देटू एक सपान डीटी स्कॉयर की बेलों निकालेंगे तो Numerator and Denominator का फार्मुला बनेगा बनेगा तो हम क्या करेंगे नियुम्रेटर और दिनुम्रेटर का फार्मॉला ना बने तो इन वर्स कर लो इसका को सिक कर लो रेशी प्रोकल कि अब हम निकालेंगे डीटू एक्स अपान डीटी स्क्वाइर अब सिंप्ल निकलाएगा तो देख लो यहां पर और यह यहां है यज दीटू एक्स के अपान डीटी इसक्वाइर तो बता भाई सायन का बोलो कॉस होगा ना अब इसका बता का सिक सी ओ से सट अथ मानेश चोड़ेगा को सिका क्या हो था मैनेश को सी कोड होताना तो कॉसिक कॉट तो ठीक है अब हमको क्या चाहीए नीथी चाहिए तो वाइद गालो यह' में ग्रों डिफनेशेयड एक लिस अ कॉज्टी पर इसका कर लो दीटू पन धीटीO तो क्या मिलेगा मैनस का यह साइन तो चार बैलू निकाल ली है अब फार्मला लगाएंगे उसमें यह बैलू डालेंगे तो क्या लिखेंगे यहां पर वी नो डैट तो लाइक करते हो बाई दवा दवा कि लाइक करो वीडियो को जादा से जादा शेयर किया करो बाकी हम पर दो मारकर चल रहा है ना रावर्ड पिंडीया एक्स्प्रेस यह लोगल पावर थी अपन टू बोल पावर ठीट आपान में पहले विरेकिट में डी एक्स अपनडिटी और दी टूभाइ अप ऑन डैती स्कीनड ब्रेकिट में थार्ड बेगिड वाइच डी वाइप आए द के भाइग है कि निसको रीभिटवायर लाइक कर दभा दभा आधा की लाइक करो दो के इक्वल-डेख 50 pasta जिए थी के और अब बात करेंगे हम डीवाइपऑन डीटी की यह रहे इसकोर करके लिखो क्योंकि यहां पर भी यहां पर भी पावर टू है स्कॉर करके लिखो गए जब रखो गए तो 3-2 अपान में अगर इसकी बात करें dx अपान dt की फिर अगलो यह वैलो तो ए मैनस का साइन टी और प्लस का कोसिक टी ठीक है अब बात करेंगे हम कि डीटू बाइपन डीटी स्कुरर की यह रही वैलो मैनस का ए साइन टी ठीक है अब मैनस के बाद में डीवाइपन डीटी की यह रही ए कॉस्टी डीवाइपन डीटी की ए कॉस्टी डीटू एक सपान डीटी स्कुरर की यह रही इसको मुरफ करते हैं क्योंकि अब अब इसका कोई यूज नहीं होगा अब केवल आगे सॉल्ब करेंगे ना यह वैलू रग लो यह वाली तो ए मैनस का कॉस्टी और मैनस का कॉसिक इंटू में कॉट ठीक है अब इसको भी अटा दो वही बैलू तो रख ली है आपने अब दो कैसे सिंप्लिफाई करूगे वह आपको समझना है जैसे अगर स्यवाट है तो जब कामन अपने लिया तो आवर लेके आएगा ठीक अप Щं यहां पर इस्कोई माइनस बी ऑफिर होगा तो अब बात करेंगे यहां पर कॉस्ट इस्कोईर टी ऐसे यह लिखको क्यूंब कैस्ट अमने कामन लिया बहर अब देखो यहां पर यहां पर कैसे करोगे हाँ एसकॉयर यहां से भी बनेगा यहां से भी बनेगा कामन ले लो तो एसकॉयर हमने ले लिया कामन अब देखो यहां पर जैसे अगर साइन का इसमें इंटू करें तो मैनस मैनस क्या हो जाएगा पिलस हो जाएगा ना साइन पॉसिंग में करूं तो बन देगा न और माइनस प्लस माइनस का वन हो गया अब देखो यहां पर माइनस माइनस प्लस और यह वाला प्लस दोनों प्लस हो जाएंगे केवल कॉस का इंटू कर देना है दोनों टर प्लस के आएंगे और एंटू ए एसकार कामन ले लिया तो कॉस का कॉस में करेंगे पिलस का कॉस इसकुआरणी अभे यहां पियाते हैं अब कॉस का इसमें करेंगे तो इसका मख्यान बन ऑन हुगा कॉस ऑपन आहाएं क्या होग garlic को पहले से क्या हो गया есть हैं कोड पहले से कोड़ इसकार हो गया ठीक है अब यहां है इसकी थीょ मैनश कर दो क्वर आप आन में साइने स्क्रार कोज स्क्रार वन रहा माइनस वन और प्लस का कोड कषपोर क्योंट यह वन केंचल हो गया यह नहीं हो यहां पर यापहा टू है उपर मैनस करना पड़ एगा चलो यहां पर देख दो रोखे कोड़ी यह बाहर नकाल दो यह बार निकलो ए और यह कॉसिक स्क्वाइर टी माइनस वन तो यहां पर कह लिखेंगे कॉसिक स्क्वाइर टी माइनस वन होल पावर 3 अपान में कॉड स्क्वाइर टी अब देखो यह फार्मला होता है कॉसिक स्क्वाइर टी माइनस वन code square के equal होता है तो ρो के equal A code square T whole power 3 upon 2 upon में code square ऐसे लिखो यह से法 मला होता है हम आपको बता देते हैं कोसिक square theta के equal होता है 1 पिलस code square theta यह फार्मला होता है अगर बन को यहां पर भेजेंगे इस side तो equal मेंहें कॉड square बचेगा यहां पर लिखा है अब देखो इसकी पावर और इसकी पावर जैसे यहां पर जैसे इसकी पाव वन्ट ही मने माइनस किया था तो बनापंट्थ को रूड मे देखा है ऐसे यहां पर बन किहां ममाइनस करोगे हाज थाफ पावर मिले तो रूड में लिख dö understand तो रो के एकवल एक वाड़ स्कुरार टी ठीक है रूड में लिख लो तो रो के एकवल कितना मिला बाहर निकालो इतना मिला तो रेडियस आफकर वेचर एक और टी यहां पर टी है टी लिखो ठीक है टी लिखो टी रेडियस आफकर वेचर निकला है एक और टी यही पूछा गया था तो इस क्लास में यह एक्सरसाइज कंप्लीट हुई मतलब एक जामपल जो हैं कंप्लीट हुए हैं अब बात करेंगे नेक्स्ट एक्सरसाइज की तो पहले उसका बेसिक पढ़ाएंगे अगली क्लास में फि यह मेरी क्लास चलेगे तो वीडियो को लाइक कर देना सभी स्टूरेंट और इस वीडियो को जादन से जादन से शेयर कर देना अपने फ्रेंड सरक्ल में मिलते हैं एंगली क्लास में आज के लिए इतना है काफी है धन्यवाद